अबिनेता दिलीब कुमार का जर्म हुआ था अबिनेता दिलीब कुमार को हिट फिल्मों के स्टार की शुरेडी में लाकर खड़ा कर दिया आजाद, देवदास, नया दौर, मुगले आजम, लीडर, राम और श्याम, शक्ति आदी इनकी बेहतरीन फिल्में हैं दिलीब साहब को पद्म भूशन, पद्म विभूशन, दादा साहब फाल के पुरसकार समेत कई अन सम्मानों से नवाजा गया है 1941 में आज ही के दिन जौमनी और इटली ने अमेरिका के खिलाफ युद्ध की घोशना की थी पहले इटली के शासक, बैनिटो, मुसोलिनी और फिर जौमनी के ताना शाह एडॉल्फ हिटलर ने ये घोशना की जौमनी के युद्ध के एलान के पहले तक अमेरिका यॉरप में चल रहे संगर्ष में तटस्त राष्ट की भूमिका निभा रहा था लेकिन अमेरिका के परल हार्बर पर हुई जापानी बंबारी ने जर्मनी को भी आर्ष्टर चकित कर दिया जर्मनी के ताना शाह हिटलर ने धुरी सायोगी जापान के साथ मौकिक रूप से समझोता किया था कि वह अमेरिका के खलाफ जंग में शामिल होगा 1946 में आज एक दिन सैयुक्तर राष्ट के अंतरराष्टी बाल कोश्ट की स्थापना हुई थी वर्षों से युनिसेफ दुनिया भर में बच्चों के हितों के लिए काम कर रही है दूसरे विश्युद के बाद सैयुक्तर राष्ट की महासभा ने एक अंतरराष्टी बाल राहत कोश्ट बनाने का फैसला लिया कई वर्षों तक युनिसेफ ने विश्च भर में युद्ध की तरास्दियों से प्रभावित देशों के बच्चों को राहत पहुचाने का काम किया 1970 आते आते हैं बाल अधिकारों की वकालत करने वाली एक बुलंद आवाज बन गई 1980 के दश्चक में युनिसेफ ने मानव अधिकारों के यूएन कमीशन की बाल अधिकारों का मौसॅद तयार करने में काफी मदद की 1989 में इस मौसौद की स्विकार किये जाने के साथ ही बाल अधिकारों के शेत्र में ये एक गातिहास ये कदम थाविँत हुा क्यूंकि उसका मानना था कि इससे उनकी राष्टी प्रभुता और बच्चों और अभिवावकों के संबंदों पर एसर पड़ेगा। 1979 में आज ही कि दिन मशुहूर भारती शत्रंज खिलाणी विश्व नाधन आनंद का जन्म हुआ था। 1988 में आनंद भारत के पहले Grand Master बनी, 2000 में फीडे विश्व शत्रंज चैंपियनशिप जीतने वाले यह पहले भारती हैं। विश्विनाथन आनंद ने छे बार शतरंज आसकर जीता है। विश्विनाथन आनंद अब तक पांच बार विश्व शतरंज चैंपियन बन चुके हैं। विश्विनाथन आनंद को पदमश्री, पदमभुशन, पदमभुशन, अरजुन पुरसकार और राजीव गांदी खे का पर्याय माना जाता है उनके गाय हुए गाने खासकर भजन आज भी लोगों के बीच काफी लोगप्री हैं देश के पहले प्रधान मंत्री जवाहर लाल नहरू ने उन्हें संगीत की रानी बताया तो वहीं स्वर सम्रागी लता मंगेशकर ने उन्हें तपस्वनी की पारत रत्म, पद्म विभूशन, पद्म भूशन, संगीत नाटक अकादमी सम्मान और रैमन मैक्सेस सम्मान से नवाजा गया है